तो हमारी सीरीज चल रही है Kenneth Anderson की book man eaters and jungle killers और उसकी स्टोरी चल रही है द Mamandur Man Eater. कहानी के पिछले एपिसोड्स प्लेलिस्ट में है और पहले आपने देखा था कि मैन ईटर ने एक रेलवे के उस इंसान को मार दिया था जो कि सिग्नल में लैंप जलाने जाता था। उसकी बॉडी पटरी से बहुत ज़्यादा दूर नहीं थी। Kenneth Anderson पटरी पर लेटकर मैन ईटर का इंतजार कर रहे थे। तभी Kenneth Anderson ने वो डरावनी घटना देखी जिसमें उस इंसान का सर अपने आप लुढ़क कर दूसरी साइड गया, फिर अपने ही आप लुढ़क कर वापस उस जगह पे आ गया। और ऐसी घटना Kenneth Anderson ने पहले कभी नहीं देखी थी। अब आगे की कहानी कंटिन्यू करते हैं। अब एंडरसन बोलते हैं कि जब मैंने ये घटना देखी मैं इतना डर गया, करीब करीब मैं रोने ही वाला था और मेरे अंदर से ये भावना बहुत ज़्यादा बलवती होती जा रही थी कि मुझे फौरन यहाँ से उठना चाहिए। और वो जो फ्रेंडली लाइट जलती हुई दिख रही है, जिसको देखकर मुझे लग रहा था कि मदद आसपास ही है, यानी कि इनर सिग्नल की लाइट उस तरफ भाग जाऊं, क्योंकि मुझे मालूम था उसके पीछे है रेलवे स्टेशन। लेकिन फिर मेरे दिमाग के अंदर कॉमन सेंस जागा कि एक इंसान जो मर चुका है वो अपना सर हिला नहीं सकता, जरूर कोई ना कोई है जो उस सर को यहां से वहां रोल कर रहा है और वहां से फिर वापस रोल कर रहा है। अब चंद्रमा की रोशनी में Kenneth Anderson ने अपनी आंखों को उस सर के ऊपर फिक्स करने की कोशिश की, जानने की कोशिश की कि आसपास क्या है। बहुत ध्यान से देखने पर मालूम चला दो काले ऑब्जेक्ट हैं सफेद रेत में नजर आ रहे हैं। वो राइनोसोरस बीटल्स थे, यानी कि गेंडा बीटल्स, जो कि एक से डेढ़ इंच के होते हैं। उनके जो कांटे होते हैं जो पकड़ने वाले, वो कुछ कुछ उसी आकार के होते हैं जैसे कि गेंडे का, यानी कि राइनो का सींग। इसीलिए इनका नाम भी रख दिया गया राइनोसोरस बीटल्स। ये बीटल्स रात को ही निकलते हैं, लेकिन आप सुबह सुबह भी जंगल की तरफ जाने वाली रोड्स पर इन्हें देख सकते हो। शाम को भी आपको ये दिख जाएंगे, गाय के गोबर की गेंद बना के उसे धक्का देते हुए। ये गेंद इनके खुद के साइज से तीन गुनी तक बड़ी हो सकती है। तो इन लोगों ने मिलजुल के उस मरे हुए आदमी के सर को एक बार लुढ़का दिया था और दूसरी बार इनकी कोशिश फेल हो गई थी, तो वो लुढ़क कर वापस अपनी जगह पे आ गया था। अब ये जो इवेंट हुआ था, मैं इतना डर गया था, इतना सरप्राइज हो गया था।
कि मेरा पूरा ध्यान उस मैन ईटर Tigress से हटके इस सर के ऊपर आ गया था। अगर इस दौरान वो मैन ईटर Tigress मेरे ऊपर हमला कर देती तो बड़ी आसानी से मुझे मार देती। अब रात के एक बज के चालीस मिनट हो रहे थे और जिस पटरी के ऊपर Kenneth Anderson ने अपना बैग रख के अपना चेस्ट रखा हुआ था, उस पटरी में कंपन होने लगी। कंपन बढ़ती ही जा रही थी। थोड़ी देर में इन्हें इंजन की सीटी सुनाई देने लगी, फिर दिखाई देने लगी लाइट उस इंजन की। ये नाइट मेल थी जो कि मद्रास से बॉम्बे की तरफ जा रही थी। अब एंडरसन आराम से वहां से उठे, अपना बैग उठाया। जो पटरी का जो स्ट्रक्चर था, जो ऊंचा स्ट्रक्चर गिट्टी वाला, उसके किनारे आए और चार पांच कदम नीचे उतर गए। लेकिन वो जो driver था ट्रेन का, उसने ट्रेन की रोशनी में एंडरसन को लेटे हुए देख लिया था और वो राइफल नहीं देख पाया था। अब उस driver ने सोचा कि ये आदमी आत्महत्या करने के लिए पटरी पर लेटा था, लेकिन इतनी हिम्मत जुटा नहीं पाया तो आखिरी मौके पर उठ के साइड में हो गया। एंडरसन बोलते हैं कि भारत में पटरी पर लेटकर आत्महत्या करना बहुत ज़्यादा पॉपुलर था। अब जैसे ही ट्रेन का इंजन इनके आगे निकला, ब्रेक लगने की आवाज़ आई, क्योंकि driver ने ब्रेक लगाने तो पहले से ही शुरू कर दिए थे। और धीरे धीरे इंजन रुक गया, स्टीम की आवाज़ आने लगी और उसके बाद इन्हें बूट्स की आवाज़ सुनाई दे रही थी। Driver और उसके दो फायरमैन एंडरसन की तरफ बढ़ रहे थे। वो लोग दौड़े और जल्दी से उन्होंने एंडरसन को पकड़ लिया। तब एंडरसन के समझ में आया कि ये माजरा क्या है। ये लोग जो समझ रहे हैं वैसा कुछ है नहीं। और ट्रेन की खिड़की से बहुत सारे सर बाहर निकल आए। वो भी जानने और समझने की कोशिश कर रहे थे कि ये हो क्या रहा है। पीछे से गार्ड भी अपनी लालटेन लेके आ गया था। तो एंडरसन ने सोचा कि जल्दी से इन्हें बता दूं कि ये माजरा क्या है, मैं कर क्या रहा था। जब ये मैटर बताया तो driver, जो कि एक एंग्लो इंडियन था, उसने कहा, अगर तुम्हारी बात सही है तो उस railway employee की बॉडी कहाँ है? एंडरसन ने दिखाई बॉडी। तो बोला, तुम शाम से खुले में पटरी में लेटे हुए हो। तो एंडरसन ने driver की तरफ देखा और बोला, हम पागल नहीं हैं भैया, हमारा दिमाग खराब है। Driver ने भी अपना सर सहमति में हिलाया कि बात तो तुम सही कह रहे हो। और उसके दो फायरमैन थे, वो भी यही बोले, इसमें कोई शक नहीं। अब इंजन दोबारा स्टार्ट हुआ, आगे को बढ़ चला बॉम्बे की तरफ। अब फिर ट्रेन चली गई थी, मैं उस पटरी पर अकेला था, लेकिन अब एंडरसन को लग रहा था कि इस बात की कोई उम्मीद नहीं है कि Tigress आएगी इतने घटनाक्रम और इतने शोर शराबे के बाद। अब रात के दो बज के तीस मिनट पर फिर से वो पटरियां कांपने लगी। इस बार एंडरसन जल्दी से उठ के साइड में हो गए और पास में छिप गए ताकि driver इनको देख ना पाए। ये गुड्स ट्रेन थी और ये बिना रुके निकल गई। सुबह चार बजे पटरियां फिर कांपने लगी। एंडरसन फिर जल्दी से छिप गए। mail train थी जो कि बॉम्बे से मद्रास की तरफ जा रही थी। ये तेजी के साथ निकल गई क्योंकि mail train Mamandur में रुकती नहीं है। अब फर्स्ट डॉन जो कि रोज आता है, जो कि एक छलावा होता है जिसमें आपको लगता है कि सुबह हो गई, सुबह हुई नहीं होती, उसके बाद फिर अंधेरा आ जाता है। आगे चला गया, मोर की आवाज आने लगी। मोर की आवाज का उत्तर दिया जंगल की सबसे खूबसूरत बर्ड यानी कि जंगली मुर्गा, रेड जंगल फाउल ने। अब चंद्रमा अस्त होने जा रहा था, सूर्योदय का समय आ चुका था, तरह तरह की बर्ड्स बोल रही थी, खुशनुमा माहौल था, आसमान गुलाबी हो गया था। अब एक तरफ से सूर्योदय हो रहा था, ऑरेंज कलर की गेंद नजर आ रही थी। धीरे धीरे गेंद बड़ी होती गई और बन गई ज्वलनशील गेंद यानी कि सूरज। सुबह हो गई थी, पक्षियों ने गाना गाना शुरू कर दिया था कि आज फिर हमें एक नई सुबह देखने को मिली है। अब उस railway employee का सर मुझे अभी भी घूर रहा था। वो अपनी जगह पे स्थिर था, यहां से वहां हिल नहीं रहा था, क्योंकि जो उसे हिला रहे थे राइनो बीटल्स, वो खुद ही हिल गए थे। हमसे ना हो पाएगा भैया, ई गोला बहुत बड़ा गोला है। और वो बीटल्स आराम करने चले गए थे। अब भारी कदमों से दुखी मन से Kenneth Anderson पटरी पर बढ़ते जा रहे थे रेलवे स्टेशन की तरफ, ये बोलने के लिए स्टेशन मास्टर से कि मैं कुछ कर नहीं पाया, आप उस मृत व्यक्ति के रिश्तेदारों से बोल दीजिए कि उसके शरीर को ले जाएं और अंतिम संस्कार कर दें। सुबह आठ बजे तक फॉरेस्ट बंगलों के वरांडे में Kenneth Anderson सो चुके थे। दोपहर के दो बजे जो समुद्र से आने वाली ठंडी हवा थी उसने उन्हें और गहरी नींद में सुला दिया। दोपहर के चार बजे Kenneth Anderson उठे और अरोकिया स्वामी जो कि लोकल hunter था उससे रिपोर्ट ली। मालूम चला जो तीन बेट्स इन्होंने बांधी थी, tiger ने किसी को भी नहीं मारा था, सारी की सारी जिंदा थी। Kenneth Anderson समझ चुके थे कि tiger अब ये बेट मारेगा नहीं, उसे चाहिए इंसान। अब एंडरसन ने सोचा कि वो जो फायर लाइंस हैं जो जंगल में चारों तरफ फैली हैं, मैं उनमें वॉक करता हूं पूरी तरह से अलर्ट रह के। ये एक तरह से Tigress को अट्रैक्ट करने का जरिया भी होगा क्योंकि वो खुद ढूंढ रही है इंसान को। अब क्योंकि अपने सामान में, अपने लगेज में Kenneth Anderson जितने भी कपड़े लाए थे उसमें सारी पैंट्स खाकी थी, शर्ट्स ब्लैक थी, क्योंकि मचान पर बैठने के लिए ये कपड़े उपयुक्त थे। तो वो अरोकिया स्वामी की हट में गए उससे एक ढीली ढाली वाइट शर्ट उधार ली। वो शर्ट ऐसी थी, खाकी पैंट में भी नीचे की तरफ लटक रही थी। अरोकिया स्वामी ने एक सफ़ेद रंग की पगड़ी भी बांधी Kenneth Anderson को। अब एंडरसन बोलते हैं कि Tigress मुझे देखकर क्या सोचेगी, क्या समझेगी, मुझे नहीं मालूम, लेकिन गांव वाले क्या सोच रहे थे, क्या समझ रहे थे, मुझे मालूम है। वो बड़े ही आश्चर्यचकित हो रहे थे जब उन्होंने मेरे प्लान के बारे में सुना कि मैं पैदल जंगल में घूमूंगा Tigress को अट्रैक्ट करने के लिए। तो वो भी समझ चुके थे कि ये पागल नहीं है भैया, इनका दिमाग खराब है। अरोकिया स्वामी और लोगों के साथ इन्होंने डिस्कशन किया कि किस फायर लाइन पर पहले जाऊं, और नतीजा ये आया कि पूर्व दिशा की तरफ जो फायर लाइन जाती है उस पर पहले जाना चाहिए। साढ़े सात बजे Kenneth Anderson फायर लाइन पर चल रहे थे। फायर लाइन के बीचों बीच चल रहे थे, झाड़ियों के दोनों तरफ बारी बारी से देख रहे थे, बीच बीच में पलट के पीछे भी देख लेते थे। चांदनी रात थी, झाड़ियां काली नजर आ रही थी और उनमें जो कांटे लगे थे बड़े बड़े, वो उस माहौल को भूतिया माहौल बना रहे थे। अब धीरे धीरे एंडरसन ने रियलाइज किया कि भले ही कितनी चांदनी रात है, जो काले साए हैं झाड़ियों के, उसके अंदर अगर कोई कार्निवोरस यानी कि मांसाहारी जानवर छिप जाएगा तो इनकी आंखें उसे देख नहीं पाएंगी। तो इन्हें अपनी सिक्स सेंस यानी कि छठी इंद्री और अपने सुनने की शक्ति पर यकीन रखना होगा। एक दो मिनट के बाद Kenneth Anderson कभी सीटी बजाते थे, कभी कोई गाना गुनगुनाते थे, ताकि Tigress को मालूम चले कि यहां पर उसका एक शिकार घूम रहा है। और उसके बाद जंगल के सन्नाटे में कुछ आहट सुनने की कोशिश करते थे Kenneth Anderson, लेकिन अफसोस कोई भी आहट सुनाई दे नहीं रही थी और एंडरसन को लग रहा था कि ये सुनाई दे नहीं रही है कि मैं सुन नहीं पा रहा हूं। कभी कभी हल्की सी सरसराहट एंडरसन को सुनाई दे रही थी, लेकिन बाद में मालूम चला कि बांस के अंदर घूमने वाला चूहा है जो एक खिलवाड़ कर रहा है एंडरसन के साथ। फिर एक और सरसराहट सुनाई दी। ये आवाज थी रसल वाइपर की, जो कि घास में लेटे लेटे अपनी कुंडली को मजबूत बना रहा था, यानी कि वो ठंड से बचना चाहता था, आराम से सोना चाहता था। अब एक काला साया आसमान से उड़ता नजर आया बिना किसी आवाज के। ये ब्लैक हॉर्न आउल था, यानी कि उल्लू, और उल्लू जब उड़ते हैं तो आवाज नहीं करते। इस उल्लू ने निशाना बनाया था एक जंगली खरगोश को, उसको पकड़ लिया था। खरगोश छूटने की कोशिश कर रहा था, उल्लू उसे छोड़ नहीं रहा था। अब जब Kenneth Anderson उस तरफ बढ़े तो उल्लू ने अपने पंखों से खरगोश को ऐसे छिपा लिया जैसे मुर्गी अपने अंडों को छिपाती है। Kenneth Anderson उस तरफ बढ़ते ही रहे।
उल्लू मन में सोच रहा था, बड़ा ही ढीठ आदमी है यार, ये तो आता ही जा रहा है, डर भी नहीं रहा है। और जब एंडरसन का इरादा साफ समझ में आ गया कि हम ना डरते tiger से, तू तो सिर्फ उल्लू है। उल्लू ने वहां से उड़ना ही बेहतर समझा। वो खरगोश को छोड़ के उड़ता बना। एंडरसन ने उस खरगोश को यानी खरहे को उठाया, बेहोश था, उसकी पीठ पर प्यार से हाथ फेरा। थोड़ी देर में खरगोश को होश आ गया। जैसे ही उसे होश आया, उसने पैर हवा में चलाने शुरू कर दिए। इन्होंने छोड़ दिया, खरगोश भाग गया। अब जिस जंगल में Kenneth Anderson घूम रहे थे, यहाँ इंडियन बायसन यानी कि गौर नहीं है, जंगली हाथी भी नहीं है, लेकिन भालू बहुत ज्यादा मात्रा में है। अब थोड़ी दूर से इन्हें सकिंग की आवाज आई। भालू जब दीमक की बांबी में अपना होंठ लगा के सांस खींचते हैं तो वह आवाज एक किलोमीटर दूर तक सुनाई दे जाती है। Kenneth Anderson को मालूम था कि कोई भालू तो है जो आसपास है। अब एंडरसन आगे बढ़ते जा रहे थे। भालू की आवाज भी तेज होती जा रही थी। उसकी आवाज में गुस्सा आ रहा था, सिर्फ सकिंग की आवाज नहीं आ रही थी। ऐसा लग रहा था वो अपने पैर जमीन पे मार रहा है, गुर्रा भी रहा है। थोड़ी दूर पर एक दीमक की बांबी यानी कि एंट हिल के पास भालू नजर आ गया। उसका ध्यान एंडरसन की तरफ नहीं था। उसने अपना मुंह डाला हुआ था बांबी में। वो खींचने की कोशिश कर रहा था दीमक, उसे सफलता नहीं मिल रही थी, इसलिए गुस्सा हो रहा था और चिड़चिड़ा रहा था। वो अपने भोजन की तलाश में इतना ज्यादा बिजी था कि उसने एंडरसन की तरफ ध्यान दिया नहीं। एंडरसन ने जो जूते पहने थे वो रबर सोल वाले थे, आवाज करते नहीं थे। एंडरसन चुपचाप निकल गए धीरे धीरे और उसके भोजन करने की आवाज धीमी होती गई, धीमी होती गई। अब एंडरसन दो घंटे तक उस फायर लाइन पर वॉक करते रहे। उसके बाद उन्होंने सोचा अब वापस लौटना चाहिए। उसी रास्ते से जब वो वापस लौट रहे थे तो जहां पर वो भालू मिला था, अब वो भालू वहां पर था नहीं, अपने घर चला गया था। लेकिन वो जो दीमक की बांबी जितनी ऊंची थी उसको उसने आधा कर दिया था, दीमक की तलाश में तोड़ दिया था। और उसके बाद फॉरेस्ट बंगलो तक Kenneth Anderson आ गए, उन्हें कुछ भी नहीं मिला। अब एंडरसन ने सोचा कि उत्तर दिशा की तरफ जाने वाली फायर लाइन में भी होके आता हूं। ये इसमें आगे बढ़ चले। ये फायर लाइन एकदम सीधी नहीं थी जैसे कि पहले वाली थी, ये मुड़ी थी, कई बार लेफ्ट राइट मुड़ती थी। अब इस फायर लाइन से रेलवे लाइन तक पहुंचने के पहले एक स्ट्रीम, रिवर स्ट्रीम क्रॉस होती थी। उसके पानी के बहने की आवाज कल कल करती हुई साफ सुनाई दे रही थी और चंद्रमा की रोशनी में ऐसा लग रहा था उस स्ट्रीम में पानी नहीं बह रहा है, चांदी बह रही है। एंडरसन को प्यास लगाई थी, इन्होंने सोचा इस स्ट्रीम से पानी पी लेता हूँ। घुटनों पे बैठे, बंदूक की बट जमीन पर टिकाई, दाहिने हाथ से बंदूक पकड़ी थी, लेफ्ट हाथ से चुल्लू बनाया, पानी ऐसे पी रहे थे, आंखें जंगल की तरफ थी, कान जंगल की आवाज सुन रहे थे। पानी की आवाज के अलावा किसी तरह की कोई आवाज नहीं थी, किसी जानवर की कोई झलक भी नहीं थी। अब इन्होंने एक जो बेट बांधी थी यहाँ पे, वो जिंदा थी। जब एंडरसन उसके पास से निकले तो वो भैंसा इनको ऐसे देख रहा था कि बड़े ही जालिम इंसान हो यार, मुझे ऐसे मरने के लिए छोड़ जाते हो। एंडरसन के पास इस बात का कोई जवाब नहीं था, कोई बहाना नहीं था। बात तो सच थी जो वो भैंसा सोच रहा था, इसमें कोई शक नहीं। उस भैंसे से अपनी निगाह मैंने दूर कर ली, लेकिन मेरे अंदर ग्लानि बोध था, यानी मुझे गिल्टी कॉन्शियस फील हो रहा था। अब ये रेलवे लाइन के नज़दीक तक पहुंच गए थे। यहाँ पर फायर लाइन बंद हो गई थी। एक पगडंडी थी जिस पे जानवर चल के जाते थे। अब उस पगडंडी के अंदर जाना रात को खतरे से खाली नहीं था, इसलिए एंडरसन वापस घूमे, वापस लौटने लगे। वापस आते वक्त एक बहुत बड़ा काला नाग यानी कि इंडियन कोबरा मिला, जो कि एक बांस में घूमने वाले चूहे को खा रहा था। वो सांप उस चूहे को तीन तिहाई निगल चुका था, सिर्फ टांगे और पूंछ ही बाकी था। अब उस नाग ने एंडरसन को देखा, अपना फन दो फीट ऊपर उठाया। जो लोग इंडिया में नहीं रहते उन्हें ये चीज़ बड़ी सुंदर और आश्चर्यजनक लगती है, और वो है नाग का फन यानी कोबरा का हुड। चूहे के पैर और पूंछ उसके मुंह से अभी भी बाहर थे, नाग की आंखें रिफ्लेक्ट कर रही थी। एंडरसन ने अपने पैर जमीन पर टैप किए, ताली बजाई। कोबरा नर्वस हो गया। उसने उस चूहे को उगल दिया और सर सराता हुआ झाड़ियों में चला गया। पौने तीन बजे रात को Kenneth Anderson फॉरेस्ट बंगलो में आ चुके थे, करीब 20 मील की यात्रा करने के बाद। अभी भी दो फायर लाइन कवर करनी बाकी थी, एक जो दक्षिण पूर्व की तरफ जाती थी और दूसरी दक्षिण पश्चिम की तरफ जाती थी। एंडरसन ने दक्षिण पश्चिम वाली में जाने का तय किया। इस फायर लाइन पे चलते चलते एंडरसन रेलवे ट्रैक पर पहुंच गए, उसको क्रॉस किया, आगे बढ़ ही रहे थे कि इन्हें Tigress की मोर्निंग साउंड यानी Tigress चलते वक्त जो हल्की हल्की कराहने की आवाज़ निकालती है वो सुनाई दी। आवाज़ से अंदाजा लग गया था कि ये दो फरलांग की दूरी से आई है, इसी फायर लाइन से आई है। या तो Tigress इस फायर लाइन में एंडरसन से आगे चल रही है या फिर अपोजिट डायरेक्शन से इनकी तरफ आ रही है। अब जल्दी जल्दी पचास गज की दूरी एंडरसन ने तय की। एक बड़े से पेड़ के पीछे छिप गए, राइफल को कॉक किया और उसके बाद एक मेल tiger की कराहने की आवाज यानी मोर्निंग साउंड निकाली। अब जैसे ही इन्होंने आवाज निकाली वैसे ही Tigress का जवाब आया और काफी नजदीक से आया था, करीब सौ गज की दूरी से, यानी Tigress जा नहीं रही थी, आ रही थी। उसके बाद एंडरसन ने दोबारा वो आवाज़ नहीं निकाली। उन्हें डर था कि इतने नज़दीक से आवाज़ निकालूंगा तो Tigress पहचान जाएगी कि यह आवाज़ tiger की नहीं है, ये तो चिचा की आवाज़ है। कभी भी आप tiger की आवाज़ निकालें तो बहुत ज़्यादा नज़दीक से मत निकालिए, सामने वाला tiger या Tigress इस बात को समझ जाएगा। और क्योंकि वो बहुत नज़दीक था इसलिए दोबारा मैंने वो आवाज़ निकाली नहीं। हो सकता है कि tiger को शक हो जाए तो अपनी शंका मिटाने के लिए, या फिर मैन ईटर है तो शिकार की उम्मीद में आ जाए, लेकिन इस बात की संभावना ज़्यादा है कि वो वहाँ से गायब हो जाएगा अगर उसे मालूम चल गया कि यह आवाज़ tiger नहीं चिचा निकाल रहे हैं। तभी इनको सामने से Tigress आती नजर आ गई। वो फायर लाइन के बीचों बीच चल रही थी, इन्हीं की तरफ बढ़ रही थी। बढ़ते बढ़ते Tigress ने एंडरसन को देखा नहीं, इनके बगल से पास हुई। एंडरसन ने निशाना लिया, ठीक उसके कान के नीचे गोली मारी, सिर्फ उसकी पूंछ हिली और Tigress नीचे गिर गई। उसे मालूम ही नहीं चला कि ये हुआ क्या, क्योंकि कान के पीछे से गोली सीधे ब्रेन में जाती है। उसके बाद कई साल बीत चुके हैं, ममुंदर में एक भी इंसान को मारा नहीं गया है। ये Tigress जवान थी, एकदम ठीक कंडीशन में थी। क्यों ये मैन ईटर बन गई, कारण मालूम नहीं चला। इस बात की पूरी संभावना थी चमाला वैली वाले मैन ईटर ने ये बुरी आदत इसे सिखा दी थी। तो दोस्तों, इस तरह से एंड हुई है स्टोरी। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे नई स्टोरी में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट। वंदे मातरम।